तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हमसे क्या पूछा गया है, what is mean by a pure substance. तो हमें यहाँ पे प्योर सबस्टेंस के बारे में बताना है और किसी किसी क्वेश्चन में यहाँ पे प्योर सबस्टेंस की जगह नॉर्मल सबस्टेंस होगा, पर यहाँ पे दिक्कत लेने की कोई बात नहीं है, दोनों का आंसर यहाँ पे क्या होगा, सेम होगा। तो जो यहाँ पे प्योर सबस्टेंस होते हैं वो यहाँ पे एक प्रकार के ही पार्टिकल से मिलकर बनते हैं। वो पार्टिकल यहाँ पे एटम भी हो सकते हैं और मॉलिक्यूल्स भी हो सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे एग्जाम्पल की बात करूँ सल्फर, तो सल्फर हमारे यहाँ पे किससे मिलकर बना होता है, सल्फर एटम्स मिलकर बना होता है। तो इसका मतलब जो हमारे यहाँ पे सल्फर होगा वो हमारे यहाँ पे क्या होगा, प्योर सबस्टेंस होगा। ऐसे ही अगर मैं यहाँ पे वाटर की बात करूँ तो वाटर हमारा किससे मिलकर बना होता है, वाटर मॉलिक्यूल से बना होता है। तो इसका मतलब जो वाटर होगा वो भी हमारे यहाँ पे क्या है, प्योर सबस्टेंस है। तो इसका मतलब जो भी हमारे यहाँ पे एलिमेंट्स एंड कंपाउंड्स होते हैं वो हमारे किस में आते हैं, प्योर सबस्टेंस में आते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्या एक ही प्रकार के पार्टिकल से मिलकर बने होते हैं। और जो प्योर सबस्टेंस होते हैं वो हमारे यहाँ पे क्या होता है, होमोजीनियस मिक्सचर होता है। इसमें हमारे यहाँ पे क्या होते हैं, सेम रेशियो के ही इंग्रेडिएंट्स होते हैं पूरे मास में, इसलिए यहाँ पे लिखा गया है होमोजीनियस थ्रू आउट इट्स मास। इसमें जो कंपोजिशन होगा वो यहाँ पे क्या होगा, कांस्टेंट होगा, और इसकी जो प्रॉपर्टीज होगी वो यहाँ पे क्या होगी, कंसिस्टेंट होगी। तो यहाँ पे लिखा हुआ है a pure substance has a fix composition. इसका जो कंपोजिशन होगा वो यहाँ पे क्या होगा, फिक्स होगा, कांस्टेंट होगा, और इसका जो melting point and boiling point है वो भी हमारे यहाँ पे क्या होगा, फिक्स होगा। तो होप आपको यहाँ पे क्वेश्चन फर्स्ट के आंसर के बारे में पता चल गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेकंड में हमसे क्या पूछा गया है, list the points of difference between homogeneous and heterogeneous mixture. तो हमें यहाँ पे दोनों के बीच का डिफरेंस बताना है, वो हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो जो हमारे यहाँ पे होमोजीनियस मिक्सचर होता है वो हमारे यहाँ पे क्या कहलाया जाता है, सॉल्यूशन कहलाया जाता है। जबकि जो हमारा यहाँ पे हेट्रोजीनियस मिक्सचर होता है वो यहाँ पे सस्पेंशन एंड कोलाइड्स दोनों में से कुछ भी बोल सकते हैं, क्योंकि वो यहाँ पे सस्पेंशन भी हो सकता है और कोलाइड भी हो सकता है। अगर मैं यहाँ पे सस्पेंशन के एग्जाम्पल की बात करूँ तो वो हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, सैंड इन वाटर। अगर मैं पानी में सैंड डालता हूँ तो वो हमारे यहाँ पे क्या होगा, सस्पेंशन होगा, क्योंकि इसमें जो सॉलिड पार्टिकल्स है वो हमें यहाँ पे साफ साफ दिख रहे हैं। जबकि जो अगर मैं कोलाइड्स की बात करूँ तो इसमें हमारे यहाँ पे मिल्क आ जाएगा, इंक आ जाएगी और सॉफ्ट सॉल्यूशन आ जाएगा। अगर यहाँ पे लाइट पास करेंगे तो इसमें यहाँ पे क्या होगा, स्कैटरिंग होगी, क्योंकि इसके अंदर के जो पार्टिकल्स है वो लाइट को क्या करेंगे, स्कैटर करेंगे, तो वो हमारे यहाँ पे क्या आ जाता है, कोलाइड्स में आ जाता है। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ सेकंड डिफरेंस की। तो जो हमारा होमोजीनियस मिक्सचर होता है वो हमारा यहाँ पे क्या होता है, यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। इसमें जो हमारे यहाँ पे रेशियो ऑफ इंग्रेडिएंट्स है वो यहाँ पे क्या होते हैं, सेम होते हैं। जबकि यहाँ पे उल्टा होता है हेट्रोजीनियस मिक्सचर में, ये हमारे यहाँ पे क्या होता है, अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं। ये हमारे यहाँ पे इनकंसिस्टेंट प्रॉपर्टीज होती है और इसका कंपोजिशन भी कांस्टेंट नहीं होता है। थर्ड पॉइंट यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे क्या लिखा है, these are not visible to the naked eye. इसका मतलब हम यहाँ पे इसके कंपोजिशन को अपनी आंखों से नहीं देख पाएंगे, बट हम यहाँ पे माइक्रोस्कोप से इसके पार्टिकल्स को देख सकते हैं। जबकि हेट्रोजीनियस मिक्सचर में अगर मैं यहाँ पे सस्पेंशन की बात करूँ तो वो हम यहाँ पे नॉर्मल देख पाएंगे। अगर मैं यहाँ पे कोलाइड सॉल्यूशन की बात करूँ तो हमें यहाँ पे माइक्रोस्कोप से देखना पड़ेगा। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ इसके फोर्थ पॉइंट की।
The particles appear smaller in size. इसके यहाँ पे जो पार्टिकल्स का साइज होता है, जो मॉलिक्यूल्स का साइज होता है, वो यहाँ पे काफ़ी छोटा होता है, जबकि हेट्रोजीनियस मिक्सचर में यहाँ पे क्या होता है, छोटा भी होता है, बड़ा भी होता है। अगर मैं यहाँ पे सस्पेंशन की बात करूँ तो इसमें जो यहाँ पे पार्टिकल का साइज होगा वो बड़ा होगा, जबकि कोलाइड्स में यहाँ पे क्या होगा, छोटा होगा। तो ये हमारे यहाँ पे फोर्थ पॉइंट हो गया। अब मैं यहाँ पे लास्ट पॉइंट की बात कर लेता हूँ। होमोजीनियस मिक्सचर हमारे यहाँ पे क्या होता है, प्योर सबस्टेंस का बना होता है, और हेट्रोजीनियस मिक्सचर हमारे यहाँ पे नॉट प्योर सबस्टेंस। इसका मतलब यहाँ पे क्या होगा, ये एक ही प्रकार के पार्टिकल से मिलकर बना होता है और ये यहाँ पे क्या होता है, अलग-अलग पार्टिकल से मिलकर बने होते हैं, इसलिए यहाँ पे प्योर सबस्टेंस की कैटेगरी में नहीं आते। तो होप आपको दोनों के बीच का डिफरेंस पता चल गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हमसे क्या पूछा गया है, differentiate between homogeneous and heterogeneous mixture with example. अब की बार हमें यहाँ पे दोनों को डिफरेंशिएट करना है विद एग्जाम्पल, तो वो हम यहाँ पे कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे दोनों की डेफिनेशन पता होनी चाहिए। तो मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ होमोजीनियस मिक्सचर की। ये वाला पार्ट हमारे यहाँ पे क्या है, होमोजीनियस मिक्सचर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। ये वाला हमारे यहाँ पे क्या है, लेफ्ट साइड होमोजीनियस मिक्सचर है, और राइट साइड वाला हमारे यहाँ पे क्या है, हेट्रोजीनियस मिक्सचर है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये वाला हमारे यहाँ पे क्या है, हेट्रोजीनियस मिक्सचर है। तो होमोजीनियस मिक्सचर हमारे यहाँ पे क्या होता है, the component mix with each other and its composition is uniform throughout the section. इसका मतलब यहाँ पे क्या होता है, जो इसके इंग्रेडिएंट्स का रेशियो होता है वो यहाँ पे सेम होता है, इसका जो कंपोजिशन होता है वो यहाँ पे कांस्टेंट होता है, इसकी प्रॉपर्टीज यहाँ पे क्या होती है, कंसिस्टेंट होती है। जबकि यहाँ पे क्या होता है, heterogeneous not uniform throughout the solution होता है। इसका मतलब यहाँ पे क्या होता है, इनकंसिस्टेंट इसकी प्रॉपर्टीज होती है, इसका कंपोजिशन यहाँ पे कांस्टेंट नहीं होता और इसके अंदर के जो इंग्रेडिएंट्स है इसका रेशियो यहाँ पे सेम नहीं होता। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ सेकंड पॉइंट की, components of homogeneous mixture can not be seen through naked eye. इसके कंपोनेंट्स को हम यहाँ पे अपनी आंखों से नहीं देख पाएंगे, हमें यहाँ माइक्रोस्कोप की जरूरत पड़ेगी। जबकि यहाँ पे हेट्रोजीनियस मिक्सचर में अगर मैं यहाँ पे सस्पेंशन की बात करूँ तो वो हम यहाँ पे देख सकते हैं। सस्पेंशन में हमारे यहाँ पे क्या आ जाता है, अगर हम यहाँ पे पानी में सैंड को मिक्स करें तो वो यहाँ पे जो सैंड के पार्टिकल्स हैं हम यहाँ पे देख सकते हैं। तो इसमें हमारा जो हेट्रोजीनियस मिक्सचर होगा हम इसको यहाँ पे देख पाएंगे, और अगर मैं यहाँ पे कोलाइडल की बात करूँ तो वहाँ पर नहीं देख पाएंगे। तो इसका मतलब हम यहाँ पे हेट्रोजीनियस मिक्सचर में देख सकते हैं अगर मैं यहाँ पे सस्पेंशन की बात करके चलूँ तो। थर्ड पॉइंट में यहाँ पे ये लिखा है, इसके जो पार्टिकल्स का साइज होता है वो यहाँ पे क्या होता है, काफ़ी छोटा होता है। जबकि हेट्रोजीनियस मिक्सचर में अगर मैं सस्पेंशन की बात करूँ, जैसे कि हमने यहाँ पे सैंड और वाटर लिया था तो उसमें जो सैंड का साइज था वो यहाँ पे काफ़ी बड़ा था, तो इसमें यहाँ पे क्या होगा, उसका साइज बड़ा होगा। अब देखते हैं यहाँ पे फोर्थ पॉइंट पे, components of homogeneous mixture can not be separate easily. इसको हम यहाँ पे फिजिकल प्रोसेस से सेपरेट कर ही नहीं पाएंगे। जबकि हेट्रोजीनियस मिक्सचर में यहाँ पे सेपरेट हो जाता है, जैसे कि पानी में अगर हम रेत डालेंगे तो कुछ देर बाद जो यहाँ पे रेत होगा वो यहाँ पे नीचे आके जमने लगेगा। इसका मतलब हम यहाँ पे इसको सेपरेट कर सकते हैं ईजिली।
अगर मैं यहाँ पे फिफ्थ पॉइंट की बात करूँ तो इसकी जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ होती है वो यहाँ पे क्या होती है, सेम होती है, जबकि हेट्रोजीनियस में जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ होती है वो यहाँ पे क्या होती है, डिफरेंट होती है। अगर मैं यहाँ पे होमोजीनियस के एग्जाम्पल की बात करूँ तो वो यहाँ पे क्या होगा, सॉल्ट सॉल्यूशन होगा, शुगर सॉल्यूशन होगा, क्योंकि हम यहाँ पे दोनों को डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाएंगे अगर हम इसको मिक्स करें तो। और हेट्रोजीनियस मिक्सचर में हमारा यहाँ पे क्या होगा, mixture of salt and sugar, इसको हम यहाँ पे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं फिजिकली। ग्रेन्स एंड पल्सेस हो गया, और उसमें क्या होता है, कुछ डर्ट पार्टिकल्स होते हैं जिसकी वजह से हम यहाँ पे इसको डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे, तो वो हमारे किस में आएगा, हेट्रोजीनियस मिक्सचर में आएगा। तो होप आपको इस क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेकंड में हमसे क्या पूछा गया है, हाउ आर सॉल्व, सॉल्व मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा, कोलाइड हो जाएगा, solution and suspension different from each other. तो हमें यहाँ पे क्या करना है, तीनों का डिफरेंस बताना है, सॉल्यूशन का, कोलाइड का एंड सस्पेंशन का। तो यहाँ पे जो एस ओ एल है इसका मतलब हमारे यहाँ पे क्या होता है, कोलाइड ही होता है। तो जो हमारा सॉल्यूशन होता है वो हमारे यहाँ पे क्या होता है, होमोजीनियस मिक्सचर होता है, जबकि जो हमारे यहाँ पे कोलाइड होता है वो हमारे यहाँ पे दिखता तो होमोजीनियस जैसा है, पर वो होता क्या है, हमारा हेट्रोजीनियस होता है। कोलाइड की अगर मैं यहाँ पे एग्जाम्पल की बात करूँ तो वहाँ पे क्या आ जाएगा, मिल्क आ जाएगा, इंक आ जाएगा। और जो सस्पेंशन होता है वो हमारे यहाँ पे क्या होता है, हेट्रोजीनियस मिक्सचर होता है। अब मैं यहाँ पे इसके साइज़ की बात कर लेता हूँ। तो जो हमारे यहाँ पे सॉल्यूशन के पार्टिकल का साइज़ होता है, इसका जो यहाँ पे डायमीटर होता है वो हमारे यहाँ पे क्या होता है, वन नैनोमीटर से कम होता है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कोलाइड की। कोलाइड के जो यहाँ पे पार्टिकल्स का साइज होता है वो यहाँ पे क्या होता है, one nanometre to hundred nanometre होता है इन डायमीटर। इसके जो यहाँ पे पार्टिकल्स का साइज होता है वो यहाँ पे क्या होता है, सॉल्यूशन से बड़ा होता है, बट सस्पेंशन से यहाँ पे क्या होता है, छोटा होता है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं सस्पेंशन की। सस्पेंशन का जो साइज होता है सबसे बड़ा होता है, जो कि यहाँ पे कितना है, हंड्रेड नैनोमीटर होता है इन डायमीटर। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ इसके थर्ड पॉइंट की। इसका जो यहाँ पे पार्टिकल्स होता है हम यहाँ पे इसको आंखों से नहीं देख पाते, इसके लिए हमें यहाँ पे माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ती है। सेम जो हमारा यहाँ पे कोलाइड होता है इसको भी हम यहाँ पे आंखों से नहीं देख पाते, इसके लिए हमें माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ती है। तो दोनों में ही हमें यहाँ पे माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ती है, जबकि जो सस्पेंशन है हम इसको यहाँ पे अपनी आंखों से देख पाते हैं, इसमें माइक्रोस्कोप की ज़रूरत नहीं पड़ती। अब मैं यहाँ पे बात करें तो उसके फोर्थ पॉइंट की। तो जो सॉल्यूशन है वो यहाँ पे आसानी से फिल्टर पेपर में पास हो जाता है और हम यहाँ पे इसे फिल्ट्रेशन की प्रोसेस से सेपरेट नहीं कर पाते हैं। और कोलाइड में भी हमारे यहाँ पे सेम होता है, ये भी हमारे यहाँ पे फिल्टर पेपर से पास हो जाता है और इसको भी हम यहाँ पे फिल्ट्रेशन की प्रोसेस से यहाँ पे सेपरेट नहीं कर पाएंगे, जबकि सस्पेंशन को हम यहाँ पे कर सकते हैं, क्योंकि जो सस्पेंशन के पार्टिकल का साइज होता है वो यहाँ पे सॉल्यूशन और कोलाइड से दोनों से बड़ा होता है, इसलिए हम यहाँ पे इसको आसानी से सेपरेट कर पाएंगे by the process of filtration. अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ इसके फिफ्थ पॉइंट की। तो जो हमारे यहाँ पे सॉल्यूशन होता है वो यहाँ पे क्या होता है, काफ़ी स्टेबल होता है और हम यहाँ पे इसको सेपरेट नहीं कर पाते फिजिकल प्रोसेस से। जो कोलाइड होता है वो यहाँ पे सॉल्यूशन से थोड़ा कम स्टेबल होता है, पर यहाँ पे सस्पेंशन से ज़्यादा स्टेबल होता है। तो हम इसको यहाँ पे बोल सकते हैं ये हमारे यहाँ पे क्या है, क्वाइट स्टेबल है और इसको भी हम यहाँ पे सेपरेट आउट नहीं कर पाएंगे अगर हम इसे थोड़ी देर रखें तो। जबकि सस्पेंशन में हम यहाँ पे इसको सेपरेट आउट कर पाते हैं।
जैसे कि अगर मैं यहाँ पे पानी में रेत मिलाऊंगा तो कुछ देर बाद जो रेत है वो यहाँ पे नीचे आके जम जाएगी। इसका मतलब जो हमारा सस्पेंशन होता है वो हमारे यहाँ पे क्या होता है, अनस्टेबल होता है। ये कुछ देर बाद यहाँ पे इसके जो पार्टिकल्स है अपने आप सेपरेट हो जाते हैं। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ इसके सिक्स्थ पॉइंट की। जो हमारा यहाँ पे सॉल्यूशन होता है इसमें यहाँ पे जो लाइट होती है वो यहाँ पे स्कैटर नहीं होती, क्योंकि इसके जो पार्टिकल्स होते हैं वो काफ़ी छोटे होते हैं। और जो हमारा यहाँ पे कोलाइड होता है वो हमारा यहाँ पे क्या करता है, लाइट को स्कैटर करता है, क्योंकि इसके जो पार्टिकल्स के साइज होते हैं वो यहाँ पे सॉल्यूशन से थोड़े बड़े होते हैं। तो इसमें हमारा यहाँ पे स्कैटरिंग ऑफ लाइट शो करती है। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ सस्पेंशन की। तो सस्पेंशन में भी हमारे यहाँ पे क्या होती है, लाइट स्कैटर करती है, क्योंकि इसके पार्टिकल का साइज भी यहाँ पे क्या होता है, बड़ा होता है। तो यहाँ पे क्या होगा, कोलाइड एंड सस्पेंशन में जो लाइट है वो यहाँ पे क्या होगी, स्कैटर करेगी, जबकि सॉल्यूशन में यहाँ पे ऐसा नहीं होगा। तो होप आपको यहाँ पे तीनों के डिफरेंस पता चल गए होंगे। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री में हमसे क्या पूछा गया है, to make a saturated solution 36 gram of sodium chloride is dissolve in 100 gram of water at 293 kelvin, find its concentration at this temperature. तो हमें यहाँ पे क्या फाइंड आउट करना है, हमें यहाँ पे कंसंट्रेशन फाइंड आउट करना है किसका, इस सॉल्यूशन का। तो हमें यहाँ पे कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन का फॉर्मूला पता होना चाहिए ये क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन। तो कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन का जो फॉर्मूला होता है वो हमारे यहाँ पे क्या होता है, मास ऑफ सॉल्यूट, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ mass of solute upon mass of solution, mass of solution multiply hundred, क्योंकि हम यहाँ पे क्या निकालेंगे, इसकी परसेंटेज निकालेंगे कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन की। तो जो हमारे यहाँ पे मास ऑफ सॉल्यूट है, मतलब जो हमारे यहाँ पे सोडियम क्लोराइड है, इसका यहाँ पे मास कितना है, थर्टी सिक्स ग्राम है। तो वो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ mass of solute, mass of solute. तो इसका जो मास है वो हमारे यहाँ पे कितना गिवन है, थर्टी सिक्स ग्राम गिवन है। उसके बाद हमें यहाँ पे सॉल्यूशन के मास भी पता होना चाहिए। तो सॉल्यूशन के मास के लिए जो हमारे यहाँ पे सॉल्वेंट है उसका पता कर लेते हैं। सॉल्वेंट हमारे यहाँ पे कितना है, हंड्रेड ग्राम है। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ मास ऑफ सॉल्यूशन। तो सॉल्यूशन का जो हमारे यहाँ पे मास होगा वो हमें यहाँ पे क्या करना है, सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट करना है। तो ये हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा, वन थर्टी सिक्स ग्राम आ जाएगा। तो हमें यहाँ पे मास ऑफ सॉल्यूशन पता चल गया, मास ऑफ सॉल्यूट पता चल गया। हमें यहाँ पे सिंपल हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देना है। तो concentration of solution, concentration of solution हमारा कितना हो जाएगा, thirty six divided by one thirty six multiply hundred. इसको टू से डिवाइड कर सकते हैं, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, एटीन हो जाएगा। एंड यहाँ पे कितना हो जाएगा, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू एट जा सिक्सटीन। अब यहाँ पे देखते हैं किससे डिवाइड कर सकते हैं, टू से कर सकते हैं, टू नाइन जा एटीन, टू थ्री जा सिक्स एंड टू फोर जा एट। अब यहाँ पे डिवाइड नहीं होगा तो ये हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा, 900 डिवाइडेड बाय 34। तो यहाँ पे 100 से डिवाइड कर सकते थे, तो मैं यहाँ पे और इसको छोटा कर लेता हूँ। तो ये हमारे यहाँ पे कितना हो जाएगा 450 एंड यहाँ पे आ जाएगा 17, 2 से डिवाइड करने पर। अब यहाँ पे सिंपल डिवाइड कर लेते हैं, तो 450 को हमें किससे करना है, 17 से डिवाइड करना है। तो 17 टू जो यहाँ पे कितना होता है 34 होता है, यहाँ पे कितना है 1 एंड यहाँ पे कितना आएगा 1, तो यहाँ पे कितना हो गया 110 हो गया। अब हमें यहाँ पे 17 को 6 से करेंगे तो हमारे यहाँ पे कितना आ जाएगा 102 आ जाएगा एंड यहाँ पे हमारा कितना बचेगा 8 बचेगा। तो यहाँ पे हम पॉइंट लगा के इसमें 0 ले सकते हैं। उसके बाद हमें यहाँ पे इसे किससे करना पड़ेगा, 4 से करना पड़ेगा। तो 17 फोर से हमारे यहाँ पे हो जाता है 68, तो यहाँ पे कितना बचा 2 बचा एंड यहाँ पे बचा 1। तो अब यहाँ पे पॉइंट लगा हुआ है, हम यहाँ पे एक और जीरो ले सकते हैं। तो हमें यहाँ पे 17 को किससे करना पड़ेगा, 7 से करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमारा कितना आ जाएगा 119 आ जाएगा। तो यहाँ पे कितना बचा 1। तो ये हमारे यहाँ पे फाइनल आंसर आ चुका है जो कि यहाँ पे कितना है 26.47 परसेंटेज आएगा, क्योंकि हम यहाँ पे 100 से मल्टीप्लाई कर रहे थे। हमारा फाइनल आंसर कितना होगा 26.47 परसेंटेज बाय मास। तो ये हमारा यहाँ पे आएगा बाय मास। तो होप आपको इस क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हमसे क्या पूछा गया है, how will you separate a mixture containing kerosene and petrol, difference in their boiling point is more than 25 degree Celsius which are miscible with each other. तो हमें यहाँ पे केरोसिन एंड पेट्रोल को क्या करना है, दोनों को अलग करना है और इन दोनों के बीच का जो बॉइलिंग टेम्परेचर है वो यहाँ पे क्या है मोर देन 25 डिग्री सेल्सियस है और ये आपस में क्या है मिल जाते हैं, मतलब मिसेबल है। तो हमें इसको सेपरेट करने के लिए कौन सा प्रोसेस यूज़ करना पड़ेगा, हमें यहाँ पे डिस्टिलेशन प्रोसेस को यूज़ करना पड़ेगा। तो जो आपको यहाँ पे राइट साइड डायग्राम दिख रहा है ये हमारा कौन सा प्रोसेस है, ये हमारा यहाँ पे है डिस्टिलेशन प्रोसेस। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये हमारा यहाँ पे है डिस्टिलेशन प्रोसेस। तो इस प्रोसेस में यहाँ पे क्या होता है, अगर दोनों यहाँ पे जो लिक्विड है इन दोनों का टेम्परेचर यहाँ पे 25 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा होगा तो हम यहाँ पे आसानी से सेपरेट कर पाएंगे। इस डायग्राम में आपको यहाँ पे सॉल्ट वाटर दिख रहा होगा, इसकी जगह हम यहाँ पे क्या लेंगे, केरोसिन एंड पेट्रोल लेंगे। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, इसकी जगह हमें यहाँ पे क्या लेना है, केरोसिन लेना है एंड पेट्रोल लेना है। इसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको बर्नर से हीट करेंगे। बर्नर से हीट करने के बाद यहाँ पे थर्मामीटर लगा पड़ा है तो हमें यहाँ पे इसका टेम्परेचर भी पता रहेगा। तो जैसे जैसे यहाँ पे इसका टेम्परेचर राइज होगा वैसे वैसे जो हमारा पेट्रोल है वो हमारा किस में चेंज होगा, वेपर में चेंज होगा। तो वेपर में यहाँ पे चेंज होने के बाद ये हमारा कहाँ पर जाएगा, कंडेंसर में जाएगा भाप बन के। तो कंडेंसर में हमारा यहाँ पे क्या होता है, इसको ठंडा करता है, जो वेपर होता है उस गैस को यहाँ पे क्या करता है, ठंडा करता है, क्योंकि यहाँ पे साइड में क्या रहते हैं, वाटर रहते हैं। क्या रहते हैं यहाँ पे, वाटर रहते हैं। तो ठंडा करने के बाद ये किस में चेंज कर देता है, वेपर को वाटर में चेंज कर देता है। और धीरे धीरे यहाँ पे दूसरे फ्लास्क में यहाँ पे क्या होगा, हमारा जो पेट्रोल है वो इकट्ठा होता रहेगा। तो इस प्रोसेस से हम यहाँ पे केरोसिन एंड पेट्रोल को अलग कर सकते हैं। तो केरोसिन हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, बच जाएगा, क्योंकि केरोसिन का बॉइलिंग टेम्परेचर ज़्यादा होता है। तो पेट्रोल यहाँ पे सबसे पहले वेपर में चेंज होगा, कंडेंसर से यहाँ पे ठंडा होगा, फिर दोबारा यहाँ पे लिक्विड में चेंज हो जाएगा और हम यहाँ पे इसे दूसरे फ्लास्क में इसको स्टोर करके रख सकते हैं। तो ये हमारे यहाँ पे सिंपल प्रोसेस है जो कि मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है।
जो कि मैंने यहाँ पे लेफ्ट साइड स्टेटमेंट में यही चीज़ लिखी हुई है, मैं यहाँ पे फिर से पढ़ के बता देता हूँ। तो यहाँ पे हमारा जो डिफरेंस है दोनों के बीच का कितना है, 25 डिग्री सेल्सियस है। तो हम यहाँ पे सिंपल डिस्टिलेशन प्रोसेस से दोनों को अलग कर पाएंगे। तो यहाँ पे क्या है, जो mixture of kerosene and petrol है इसको हमें किस में लेना पड़ेगा, डिस्टिलेशन फ्लास्क में लेना पड़ेगा। ये जो हमारे यहाँ पे क्या था, डिस्टिलेशन फ्लास्क था, जिसमें हमने यहाँ पे क्या ले लिया, केरोसिन एंड पेट्रोल को ले लिया। अब यहाँ पे जो थर्मोमीटर है वो यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। इससे हमें यहाँ पे इनके टेम्परेचर का पता रहेगा, क्योंकि यहाँ पे जो बॉइलिंग टेम्परेचर होता है वो यहाँ पे पेट्रोल का कम होता है, तो वो जल्दी यहाँ पे वेपर हो पाएगा। तो हमें यहाँ पे जो हीट देनी है वो काफ़ी धीरे धीरे करके देनी है, क्योंकि तेज़ी से देंगे तो दोनों ही वेपर में चेंज हो जाएंगे और हमें यहाँ पे टेम्परेचर का इतना पता नहीं चलेगा। इसलिए हमें यहाँ पे जो हीट देनी है वो काफ़ी धीरे धीरे करके देनी है। तो यहाँ पे आगे क्या लिखा है, on heating the distillation flask with the burner the petrol having lower boiling point distils over first and collected in a suitable container. तो यहाँ पे जो पेट्रोल है वो यहाँ पे क्या होगा, सबसे पहले वेपर में चेंज होगा और वेपर में चेंज होने के बाद वो कंडेंसर से गुजरेगा, जिसकी वजह से वो यहाँ पे लिक्विड में चेंज हो जाएगा। वो हम यहाँ पे दूसरे कंटेनर में इसको स्टोर करके रख सकते हैं और केरोसिन हमारा यहाँ पे डिस्टिलेशन फ्लास्क में ही बचा रह जाएगा। तो इस तरीके से हम यहाँ पे दोनों को सेपरेट कर पाएंगे। तो होप आपको इस क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेकंड में हमसे क्या पूछा गया है, name the technique to separate. तो इस क्वेश्चन में यहाँ पे दोनों को सेपरेट करने में जो टेक्निक यूज हुई है वो हमें यहाँ पे बताना है। तो सबसे पहले हमसे यहाँ पे क्या पूछा गया, बटर फ्रॉम कर्ड। तो इसमें जो हमारे यहाँ पे प्रोसेस यूज होगा वो हमारे यहाँ पे क्या होगा, सेंट्रीफ्यूगेशन। तो ये हमारे यहाँ पे सेंट्रीफ्यूग मशीन है। ये हमारे यहाँ पे कौन सी मशीन है, सेंट्रीफ्यूग मशीन है। तो इसमें हमारे यहाँ पे क्या होगा, कर्ड में से जो बटर है वो यहाँ पे क्या होगा, सेपरेट हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या होगा, एक बड़ा सा बीकर होगा, इसमें हम यहाँ पे कर्ड को डालेंगे और ये काफ़ी तेज़ी से रोटेट करेगा। रोटेट करने के बाद जो हमारा यहाँ पे बटर है वो हमारा यहाँ पे अलग दिखने लगेगा। तो इस टेक्निक के जरिए हम यहाँ पे इसको सेपरेट कर पाते हैं। तो इस टेक्निक को हम यहाँ पे क्या नाम देंगे, सेंट्रीफ्यूगेशन देंगे। मैं यहाँ पे इसका नाम लिख देता हूँ। ये टेक्निक हमारे यहाँ पे क्या है, सेंट्रीफ्यूगेशन है। उसके बाद जो हमारे यहाँ पे सेकंड पूछा गया है वो हमारे यहाँ पे क्या है, सॉल्ट फ्रॉम सी वाटर। ये सिंपल एवापोरेशन के प्रोसेस से हम यहाँ पे सॉल्ट को ले सकते हैं। तो सेकंड जो टेक्निक होगी वो हमारे यहाँ पे क्या होगी, इवापोरेशन होगी। ये हमारे यहाँ पे क्या होगी, इवापोरेशन। इसका मतलब हमें यहाँ पे क्या लेना है, हमें यहाँ पे सी वाटर लेना है, एक कंटेनर में ले लेते हैं। तो हमने यहाँ पे एक कंटेनर में सी वाटर ले लिया। उसके बाद हमें यहाँ पे इसको धूप में रख देना है या इसको काफ़ी धीरे धीरे करके हीट करना है। तो हीट करने के बाद जो इसका वाटर है वो हमारा वेपर में चेंज हो जाएगा और यहाँ पे नीचे हमें क्या मिलने लगेंगे, सॉल्ट मिलने लगेंगे। तो इस टेक्निक से हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, सी वाटर में से सॉल्ट को अलग कर सकते हैं। तो इस प्रोसेस को हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, एवापोरेशन। तो थर्ड में हमसे यहाँ पे क्या पूछा गया, कैम्फर फ्रॉम सॉल्ट। तो हमें यहाँ पे कैम्फर सॉल्ट का जो मिक्सचर होता है उसमें से हमें यहाँ पे क्या करना है, कैम्फर को सेपरेट करना है। तो हम यहाँ पे कैसे कर पाएंगे वो हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो इस प्रोसेस को हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, सब्लिमेशन बोलते हैं। ये जो आपको यहाँ पे साइड में डायग्राम दिख रहा है, इस प्रोसेस को हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, सब्लिमेशन। और इसका आंसर भी हमारा यहाँ पे क्या आएगा, सब्लिमेशन आएगा। वो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ।
ये हमारे यहाँ पे क्या आएगा, सब्लिमेशन। तो इस प्रोसेस में हमें यहाँ पे क्या क्या लेना पड़ता है, एक चाइना डिश लेनी पड़ती है, उसके बाद हमें एक फनल लेना पड़ता है जिसको हम यहाँ पे उल्टा रखेंगे, इसलिए इसका नाम यहाँ पे क्या है, इन्वर्टेड फनल है। उसके बाद हमें यहाँ पे कॉटन प्लग लेना पड़ता है जो इसके एंड को हम यहाँ पे बंद कर सके। इसको हम यहाँ पे इसलिए लगाते हैं क्योंकि जो कैम्फर है वो हमारे यहाँ पे बाहर ना निकल जाए। उसके बाद यहाँ पे जो एमोनियम क्लोराइड वेपर लिख रखा है, यहाँ पे हमारा इसका वेपर नहीं आएगा, इसकी जगह हमारे यहाँ पे किसका वेपर आएगा, इसकी जगह हमारा यहाँ पे आएगा कैम्फर का वेपर। किसका आएगा हमारे यहाँ पे, कैम्फर का वेपर। जो कैम्फर है वो हमारा यहाँ पे क्या होगा, सबसे पहले वेपर में चेंज होगा और जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा है वो साइड में यहाँ पे क्या होगा, इकट्ठा होने लगेगा। तो यहाँ पे एमोनियम क्लोराइड लिखा है, इसकी जगह यहाँ पे क्या इकट्ठा होगा, कैम्फर यहाँ पे क्या होगा, इकट्ठा होने लगेगा। तो इस प्रोसेस को हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, सब्लिमेशन बोलते हैं। तो होप आपको यहाँ पे तीनों का पता चल गया होगा। बटर फ्रॉम कर्ड में हमारे यहाँ पे सेंट्रीफ्यूगेशन टेक्निक यूज होती है, सॉल्ट फ्रॉम सी वाटर में इवापोरेशन टेक्निक यूज होगी, कैम्फर फ्रॉम सॉल्ट में सब्लिमेशन टेक्निक यूज होगी। तो अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री में हमसे क्या पूछा गया है, what type of mixtures are separated by the technique of crystallization. तो यहाँ पे क्रिस्टलाइजेशन टेक्निक से किस प्रकार के मिक्सचर हम यहाँ पे सेपरेट कर सकते हैं वो हमें यहाँ पे बताना है। तो सिंपल भाषा में जो हमारे यहाँ पे सॉलिड में इम्प्योरिटीज़ होती है वो हम यहाँ पे क्रिस्टलाइजेशन टेक्निक से अलग कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखते हैं आंसर में क्या लिखा है, the mixture containing solids in which the impurities may be either less soluble in the solvent और more soluble in the solvent than the solids are separated by the technique of crystallization. तो सिंपल भाषा में वही बोला गया है कि इसमें जो इम्प्योरिटीज़ होगी सॉलिड में, चाहे वो सॉल्वेंट में लेस सॉल्यूबल हो या ज़्यादा सॉल्यूबल हो, तो वो हम यहाँ पे किस प्रोसेस से अलग कर पाएंगे, क्रिस्टलाइजेशन प्रोसेस से अलग कर पाएंगे। अगर मैं यहाँ पे एग्जाम्पल की बात करूँ तो यहाँ पे क्या लिखा है, the impurities present in impure copper sulphate. तो कॉपर सल्फेट में जो इम्प्योरिटीज़ होती है वो हम यहाँ पे क्रिस्टलाइजेशन प्रोसेस से अलग कर पाएंगे। Common salt and alum etcetera, ये भी हम यहाँ पे क्रिस्टलाइजेशन प्रोसेस से अलग कर पाएंगे। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, कॉपर सल्फेट का सॉल्यूशन ले लेंगे, उसके बाद हम यहाँ पे इसको हीट करेंगे। हीट करने के बाद हमें यहाँ पे क्या करना है, इसको स्टीर करना है ग्लास रॉड से। हम यहाँ पे क्या करेंगे, ग्लास रॉड की हेल्प लेंगे। उसके बाद इसको यहाँ पे स्टीर करते रहेंगे। उसके बाद जो हमारे यहाँ पे हॉट सैचुरेटेड सॉल्यूशन है उसे हमें यहाँ पे क्या करना है, फिल्टर करना है। फिल्टर करने के बाद उसे हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, ठंडा करना पड़ेगा। तो उसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, उसको थोड़ी देर वैसे ही छोड़ देंगे। वैसे छोड़ने के बाद उसके बाद हमें यहाँ पे कॉपर सल्फेट के जो क्रिस्टल्स है वो हमें यहाँ पे दिखाई देने लगेंगे। तो इस टेक्निक को हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, क्रिस्टलाइजेशन टेक्निक बोलते हैं। होप आपको समझ में आ गया होगा किस प्रकार के मिक्सचर हम यहाँ पे सेपरेट कर पाएंगे। तो इसमें हमें यहाँ पे एग्जाम्पल दे रखा है कॉपर सल्फेट का, कॉमन सॉल्ट का, एलम का, और भी यहाँ पे बहुत से सॉल्यूशन है जो हम यहाँ पे क्रिस्टलाइजेशन प्रोसेस से सेपरेट कर पाएंगे। तो होप आपको इस क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में हमसे क्या पूछा गया है, classify the following as chemical और फिजिकल चेंजेस। तो यहाँ पे जो केमिकल चेंजेस होते हैं उसको हम यहाँ पे दोबारा रिवर्स प्रोसेस नहीं कर सकते, जबकि जो फिजिकल चेंजेस होते हैं उसको हम यहाँ पे रिवर्स कर सकते हैं।
कटिंग ऑफ ट्रीज, तो आपको यहाँ पे पता है कि अगर हम यहाँ पे पेड़ को काटें तो हम उसको दोबारा चेंज नहीं कर सकते, दोबारा पेड़ को नहीं जोड़ सकते। तो ये हमारा किस में आएगा, केमिकल चेंजेस में आएगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ केमिकल चेंजेस। तो ये हमारा किस में आएगा, केमिकल चेंजेस में आएगा, केमिकल चेंजेस। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं सेकंड पॉइंट की। सेकंड हमारे यहाँ पे क्या, melting of butter in a pan. अगर हम यहाँ पे पैन में बटर को मेल्ट करते हैं, उसके बाद हम यहाँ पे इसको वैसे ही छोड़ देते हैं, तो दोबारा वो यहाँ पे क्या होगा, ठंडा होने के बाद बटर की फॉर्म में आ जाएगा। तो ये हमारे यहाँ पे क्या होगा, फिजिकल चेंज होगा। ये हमारे यहाँ पे क्या होगा, फिजिकल चेंज होगा। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ रस्टिंग ऑफ अलमीरा। तो यहाँ पे जो रस्टिंग लगती है यहाँ पे अलमीरा में, वो हमारे यहाँ पे क्या केमिकल चेंज है। ये हमारे यहाँ पे क्या होगा, केमिकल चेंज होगा, क्योंकि ये हमारे यहाँ पे क्या होता है, मॉइस्चर्स की वजह से होता है। वहाँ पे क्या होता है, वो ऑक्सीडाइज होता है, जिसकी वजह से अलमीरा में यहाँ पे क्या लगती है, रस्टिंग लगती है। तो ये हमारे यहाँ पे क्या होगा, केमिकल चेंज होगा। ये हमारे यहाँ पे होगा केमिकल चेंज। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं boiling of water to form steam. अगर मैं यहाँ पे पानी को गर्म करूँ और उसके ऊपर मैंने ढक्कन लगा रखा है, तो ढक्कन के ऊपर जो पानी वाटर वेपर की फॉर्म में जाएगा, उसके बाद वो दोबारा यहाँ पे वाटर ड्रॉपलेट्स में चेंज हो जाता है। इसका मतलब ये हमारे यहाँ पे क्या होगा, फिजिकल चेंज होगा। ये हमारे यहाँ पे क्या होगा, फिजिकल चेंज होगा। अब यहाँ पे पांचवें में क्या लिखा है, passing of electric current through water and the water breaking down into hydrogen and oxygen gases. तो ये हमारा यहाँ पे चेंज नहीं होगा, तो ये हमारा किस में आएगा, केमिकल चेंज में आएगा। किस में आएगा, केमिकल चेंज में। तो हमने यहाँ पे क्या करा, पानी में इलेक्ट्रिसिटी पास करी, जो पानी है वो यहाँ पे क्या होगा, ब्रेक डाउन होगा, कौन से पार्टिकल्स में, हाइड्रोजन में एंड ऑक्सीजन गैसेस में। एच टू ओ जो हमारे यहाँ पे वाटर मॉलिक्यूल्स का फॉर्मूला होता है एच टू ओ, तो इसमें हमारे यहाँ पे क्या होगा, हाइड्रोजन अलग हो गई और ऑक्सीजन हमारे यहाँ पे क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ सिक्स पॉइंट की। तो सिक्स पॉइंट में यहाँ पे क्या लिखा है, dissolving common salt in water. अगर मैं यहाँ पे पानी में सॉल्ट मिलाऊंगा तो ये हमारा केमिकल चेंज है, फिजिकल चेंज। तो यहाँ पे अगर मैंने पानी में सॉल्ट मिला दिया तो इसको हम यहाँ पे रिवर्स कर पाएंगे by the process of evaporation. Evaporation में हमारे यहाँ पे क्या होगा, पानी जो है वो यहाँ पे वेपर में चेंज हो जाएगा और उसके बाद यहाँ पे सॉल्ट के पार्टिकल्स रह जाएंगे। तो ये हमारे यहाँ पे क्या होगा, फिजिकल चेंज होगा। ये हमारे यहाँ पे आएगा फिजिकल चेंज में। आप चाहे तो यहाँ पे दो टेबल बना सकते हैं, एक यहाँ पे लिख सकते हैं केमिकल चेंज, केमिकल चेंज, और दूसरा टेबल यहाँ पे बना के लिख सकते हैं फिजिकल चेंज, फिजिकल चेंज। और उसके बाद यहाँ पे नाम लिख सकते हैं कटिंग ऑफ ट्रीज, और यहाँ पे जो भी हमारे यहाँ पे केमिकल चेंजेस में आ रहे हैं और जो हमारे यहाँ पे फिजिकल चेंजेस में आ रहे हैं, दोनों साइड यहाँ पे आप अलग-अलग करके इसको सेपरेट करके लिख सकते हैं। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ सेवन पॉइंट की, making a fruit salad with raw fruits. तो यहाँ पे जो हम क्या कर रहे हैं, रॉ फ्रूट से फ्रूट सैलेड बना रहे हैं। तो ये हमारे यहाँ पे क्या होगा, फिजिकल चेंज में आएगा। किस में आएगा ये हमारे यहाँ पे फिजिकल चेंज में, क्योंकि यहाँ पे केमिकल चेंज नहीं है। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ लास्ट पॉइंट की, burning of paper and wood. ये हमारा किस में आएगा, केमिकल चेंज में आएगा। बर्न करने के बाद हम उसे दोबारा रिवर्स प्रोसेस में नहीं कर पाएंगे, तो ये हमारा किस में आएगा, केमिकल चेंज में आएगा। तो होप आपको यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेकंड में हमसे क्या पूछा गया है, try segregating the things around you as pure substance और मिक्सचर। तो हमें यहाँ पे अपने आसपास की चीज़ें देखनी है और उनको हमें यहाँ पे सेपरेट करना है, प्योर सबस्टेंस यहाँ पे कौन सा है और मिक्सचर यहाँ पे कौन से हैं। तो मैं यहाँ पे पांच नाम दे देता हूँ, आप चाहे तो यहाँ पे उससे ज़्यादा भी लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले बात कर लेता हूँ बेकिंग सोडा की। तो बेकिंग सोडा हमारे यहाँ पे क्या होगा, प्योर में आएगा बेकिंग सोडा। तो इसको मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ, ये हमारे यहाँ पे क्या है, प्योर सब्सटेंस है। ये हमारे यहाँ पे क्या है, प्योर सब्सटेंस है। और इस साइड में यहाँ पे मिक्सचर्स लिख लेता हूँ। इस साइड मुझे यहाँ पे क्या लिखने हैं, मिक्सचर्स लिखने हैं। तो अगर मैं यहाँ पे मिल्क की बात करूँ तो मिल्क हमारे यहाँ पे क्या आएगा, मिक्सचर्स में आएगा। बेकिंग सोडा हमारे यहाँ पे प्योर सब्सटेंस में आ गया। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ डिस्टिल वाटर की। डिस्टिल वाटर हमारे यहाँ पे क्या होता है, प्योर होता है। तो ये हमारे यहाँ पे क्या आ जाएगा, डिस्टिल्ड वाटर। तो ये हमारे यहाँ पे क्या आ जाएगा, प्योर सब्सटेंस में डिस्टिल वाटर आ जाएगा। और एयर हमारे यहाँ पे क्या होता है, मिक्सचर का बना होता है, बहुत सारे कंपोजिशन से मिलकर बना होता है। अब मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ ग्रेफाइट की। तो ग्रेफाइट हमारे यहाँ पे क्या है, प्योर सब्सटेंस है। और इसके बाद हम यहाँ पे क्या ले सकते हैं, यहाँ पे टैप वाटर ले सकते हैं। टैप वाटर हमारे यहाँ पे क्या होगा, मिक्सचर का बना होता है। उसके बाद मैं यहाँ पे ले लेता हूँ सोडियम क्लोराइड, जिसको हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, N A C L. N A C L हमारे यहाँ पे क्या है, कंपाउंड है, जो कि किस में आएगा, प्योर सब्सटेंस में आएगा। और स्टील हमारे यहाँ पे क्या होता है, मिक्सचर का बना हुआ होता है। उसके बाद जो हमारे यहाँ पे एलम है, फिटकरी है, वो हमारे यहाँ पे क्या है, प्योर सब्सटेंस का बना हुआ है। इसके बाद हम यहाँ पे लिख सकते हैं वुड। वुड हमारे यहाँ पे क्या है, मिक्सचर का बना हुआ है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे और भी चीज़ को यहाँ पे लिख सकते हैं और यहाँ पे दोनों को अलग-अलग करके डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं एज अ प्योर सब्सटेंस और मिक्सचर। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।